Hi friends, cook with Ranu Hindi channel में आपका स्वागत है। आज मैं यहाँ पर भिंडी की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, जो खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है और मोस्टली सभी को पसंद आती है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 300 ग्राम भिंडी ले ली है, जिन्हें मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है और इस तरह से थोड़े बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है। और दो यहाँ पर छोटी प्याज कट कर ली है और पाँच छः यहाँ पर लहसुन की कलियाँ हैं, जिन्हें मैंने मोटा ददरा कूट लिया है। चार से पाँच यहाँ पर काली मिर्च काली मिर्च को भी मोटा ददरा कूट लिया है। और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब यहाँ पर हम one table spoon oil add कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है, सरसों का तेल है ये। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हो, इस्तेमाल करते हो, आप उसे ले लें। तो इस ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। एक बार इसमें से धुआँ निकाल देना रहता है, जिससे ये अच्छे से पक जाए, इसका कच्चापन निकल जाए। तो ऑयल अच्छे से पक गया है। अब हम भिंडियाँ यहाँ पर ऐड कर देते हैं। और भिंडियाँ ऐड करने के बाद हमें इसी तरह चलाते चलाते और भिंडियों को पका लेना है। भिंडियाँ हमें यहाँ पर आधी पकानी रहती हैं, तो भिंडियों को आप चाहे तो कवर करके भी पका सकते हैं मीडियम आंच पे, और आप चाहे तो खुला भी पका लें। तो मैं यहाँ पर थोड़ा कवर करके पकाऊंगी। तो अब यहाँ पर हम काली मिर्च जो हमने मोटी दरदरी कूट के रखी थी उसे भी ऐड कर दिया है, जिससे भिंडियों में अच्छा फ्लेवर आ जाए। और अब हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं, काली मिर्च का फ्लेवर भिंडियों में सब जगह आ जाए। और भिंडियाँ अब हम दो मिनट के लिए यहाँ पे कवर कर देते हैं। दो मिनट के बाद एक बार बीच में चेक कर लें, जिससे ये जल ना जाए और अच्छे से इन्हें चला भी दें और ये चारों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। तो फिर से मैंने दो मिनट के लिए कवर कर दिया है मीडियम आंच पे। और भिंडियाँ अभी पक गई हैं, बस इतना ही पकाना होता है, ये आधी पक गई है अभी और आधी बाकी है। तो आधा इन्हें मैं मसाले के साथ पका लूँगी। अगर आप इस तरह से भिंडी की सब्ज़ी बनाते हैं तो काफ़ी टेस्टी बनती है और आप एक बार ज़रूर बनाकर देखें इस तरह से, और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो भिंडियाँ यहाँ पर आधी पक चुकी हैं, मैंने इन्हें बाहर निकाल लिया है और one table spoon oil add करके यहाँ पर मैंने प्याज को रोस्ट कर लिया है। और अब यहाँ पर हमने जो लहसुन मोटा ददरा कूट के रखा था उसे भी ऐड कर दिया है। प्याज रोस्ट हो गया है तो, और हम लहसुन को भी अब रोस्ट कर लेते हैं, फिर हम बाकी के मसाले ऐड करते हैं। लहसुन रोस्ट हो गया है तो अब मैं यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देती हूँ और एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और एक बार अच्छे से हम चला लेंगे, मसालों को मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ पर हम टमाटर ऐड कर देंगे, जो हमने एक टमाटर छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखा है उसे भी ऐड कर देते हैं।
टमाटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। और अब यहाँ पर हम पानी ऐड कर देंगे, सौ डेढ़ सौ ग्राम पानी ऐड कर देंगे, जिससे ये मसाला अच्छे से पक जाए, अच्छी सी ग्रेवी बन के तैयार हो जाए। तो यहाँ पर पानी भी ऐड कर दिया है और हम यहाँ पे दो मिनट के लिए ढक देते हैं मीडियम आंच पे, जिससे ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ग्रेवी हमारी बनके तैयार हो गई है, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और मसाला भी अच्छे से भुन गया है। तो मसाला इसी तरह हमें अच्छे से भूनना रहता है। मसाला ऑयल छोड़ दे तो समझ लें भुन के तैयार हो गया है। और अब यहाँ पर हम भिंडियों को ऐड कर देते हैं और भिंडियों को अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर देते हैं। तो भिंडियाँ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब यहाँ पर हम टेस्ट अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करने के बाद फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं नमक को और फिर हम इसे एकदम धीमी आंच पे ढाँक देंगे, दो मिनट के लिए कवर कर देंगे भिंडियों को। तो दो मिनट के लिए यहाँ पर हमने भिंडी कवर कर दी है। दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे। तो भिंडियाँ हमारी अच्छे से यहाँ पे धीरे धीरे बन रही है, एकदम बिल्कुल धीमी आंच पे। और भिंडियाँ अच्छे से ये बन चुकी हैं, लेकिन मैंने इन्हें और एक मिनट के लिए ढाक दिया था एकदम स्लो गैस पे, जिससे अच्छे से भुन के तैयार हुई है मसालों के साथ और काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है भिंडियों से, बहुत अच्छी भिंडी बन के तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, एक बार इस तरह से आप ज़रूर भिंडी की सब्ज़ी बनाएँ और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि किस तरह से भिंडी की सब्ज़ी आपकी बन के तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो अगर हमारी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर प्रेस कर लें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप हमारी वीडियो देख सकें। तो बने रहें इसी तरह cook with Ranu Hindi channel के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.